सकते थे।
देश से निकलकर बॉर्डर की तरफ मुझे आना है आपके साथ में, क्योंकि बॉर्डर पर जो हो रहा है वो भी बहुत चिंतनीय है, बहुत चिंता का विषय है।
जी। हाँ।
ये ये क्या हो रहा है कि हम सब कोरोना काल, आप हिंदुस्तान देख लें, आप पाकिस्तान देख लें, बॉर्डर के दोनों तरफ कोरोना एक बड़ी मुसीबत बनकर बरपा हुआ है हम सबके ऊपर, एक बहुत बड़ी मुसीबत का कहर। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस दौरान फायदा उठाने की जुगत में हैं। आतंकवादी कैंप सक्रिय हो गए, घुसपैठें हो रही हैं, सेना ऑपरेशन चला रही है, जबकि हालात दोनों तरफ बराबर हैं।
देखो, एक बात
बॉर्डर के उस पार भी बिल्कुल यही हालात हैं।
एक बात आपको देखो देखो एक एक बात आपको स्पष्ट कह दूँ, एक तरफ कोरोना है, एक तरफ मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा है।
हम्म हम्म
मेरे से अगर पूछोगे कोरोना बड़ा है या मातृभूमि की सीमा बड़ी, मैं कहूँगा मेरे लिए मातृभूमि पहले है। और उसकी रक्षा के लिए आपने देखा होगा पुलवामा पुलवामा के अटैक के बाद आपने देखा हो, और अभी हमले के बगैर बाद किस तरीके से हमारे जवानों ने मौत का कफन बाँध करके उनको मौत के घाट उतार दिया।
हम्म हम्म हम्म।
और दूसरी तरफ चाइना के अंदर जब हमारी सीमाओं को अभी पार करने लगे, मार मार के घुसों उनके नाक नाक में उनका खून बहा दिया। हमारे जवान खड़े हैं, वो कहते हैं ना, कहनी है एक बात यही, इस देश के पहरेदारों से संभल के रहना, अपने घर में छुपे हुए गद्दारों से। हम किसी से डरते नहीं हैं, हमारी सीमाओं की रक्षा के लिए जवान खड़ा है।
आप में बहुत गुस्सा भरा, मैं देख रहा हूं कि आपकी आंखों में आंसू हैं, आपकी आंखों में आंसू हैं, आपकी आंखों में आंसू हैं, आप जज्बाती हो गए हैं, मैं देख रहा हूं और आपका दुख झलक रहा है आपकी आंखों से।
देखो एक बात आप स्पष्ट कर लो, मैं भी पॉलिटिक्स में पंडित जवाहरलाल नेहरू पंडित
और ये दुख प्रदेश सरकारों के लिए है जो सिर्फ राजनीति कर रही हैं, मजदूर इसका शिकार हो रहा है। M.S. BITTA, आप आप कोसना चाहते हैं भर भर कर प्रदेश की सरकारों को?
अब किसी को अब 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 देखो, मैं आपको फिर कहूं, अब किसको बुरा कहूं? बुरा कहूंगा तो कहेंगे राजनीति करते हैं, क्योंकि इन नेताओं को बहुत बुरा लगता है, इनका जब नाम लेते हैं ये फिर पॉलिटिकल टेररिज्म का माहौल बनाते हैं, राजनीतिक आतंकवाद जो बम्बो गोलियों से खतरनाक होता है। हमारे राजनीतिक लोगों के शरीर ऐसे हैं जनाब, गेंडा है ना गेंडा, उस पे भी गोली का असर हो जाएगा, हमारे पे असर नहीं होता। हमारी चमड़ियां ऐसी हो चुकी हैं। आप देख रहे हैं इस माहौल के अंदर। मैं फिर आपको कहना चाहता हूं, जब पूरे देश के अंदर लोग ट्रकों पे जा रहे हैं, पांच पांच हजार रुपया एक ट्रक में बैठने का वो फीस दे रहे हैं, कहां कहां से पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, आगे पीछे हमने यहां खाना बंटवाया, हमने यहां किया, हमने वहां, अरे करना था तो यहां करना, यहां तो कोई दिखा ही नहीं मुझे, तो रास्ते में कोई देखा नहीं टेलीविजन के अंदर, हर चैनल के अंदर। किसी ने कहा ये तुम्हें खाने का पैकेट देते हैं, किसी ने कहा तुम्हें पानी की बोतल देते हैं। आप बताइए, आपने देखा तो काहे की सेवा, सेवा कहां चली गई, कहां चली गई सेवा?
सवाल ये था कि टेलीविज़न के एंकर को पूछते, टीवी के रिपोर्टर को पूछते, भैया ये कहाँ ट्रक जा रहा है? फलानी जगह पे जरा तुरंत डिप्टी कमिश्नर को कहते, ट्रक वहाँ जा रहा, फटाफट बस भेजो। दो मिनट में बस तैयार। अरे हज़ारों बसें भरी है रैलियों के अंदर मैंने।
तो ये ये बिट्टा जी बिट्टा जी, ये जो
मेरा अनुभव है, बच्चे कैसे भरते, कैसे लेके जाते, कैसे खाना पहुंचाते।
M S BITTA M S BITTA, ये नोएडा और ये जो आगरा बॉर्डर पर 800 बसेस खड़ी हैं, ये मजदूर लेने नहीं गई, ये कोरी राजनीति की बसें हैं क्या? ये खाली डब्बे सिर्फ़ राजनीति की बसें हैं क्या?
देखो मैं देखो देखो मैं एक, एक स्पष्ट कहूँ मैं किसी को कुछ नहीं कहना। को कहेगा मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूँ।
नहीं, लेकिन आपकी आँखों में आँसू फिर किसके लिए?
मैं तो स्पष्ट कह रहा हूँ जो भी सेवा करना चाहता है।
आपकी आँखों में आँसू किस बात के हैं फिर? आपकी आँखों में आँसू किस बात के हैं?
नहीं मेरे देखो मेरी मेरे आँखों मेरे आँखों में आँसू उन मजदूरों के लिए हैं जिनके नाम के ऊपर लोग राजनीति करते हैं जिनको राजनीति भी अलग दूसरे भी लोगों ने उनको रास्ते में छोड़ दिया जो उनके साथ काम करते थे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में उन्होंने भी रास्ते में छोड़ दिया। इस बात के आँखों आँसू हैं। हमने सारा सारा दिन रात दिन मेहनत करा के उनको काम कराया। इतिहास बनाया पूरी दुनिया के अंदर हमने नहीं बनाया जनाब। हम बड़े बड़े लोगों ने नहीं बनाया उन मजदूरों ने बनाया। अगर वो ना बनाते कोई चीज़ को ना करते वो विकास ना बनाते सड़कें तो कहाँ होते?
और जब वोट की, और जब वोट की ज़रूरत पड़ती है मजदूरों जब इनके जब इनके वोट की ज़रूरत पड़ती है, जब रैलियों में भीड़ की ज़रूरत पड़ती है, जब रैली में भीड़ की ज़रूरत पड़ती है, जब वोट की ज़रूरत पड़ती है तब
हैं जी? देखो जी मैं मैं फिर कहूँ मेरा एक सवाल है। रैलियाँ लाखों की सब पॉलिटिकल पार्टियों की होती हैं। क्या होता है?
उसमें मजदूर जाता है, यही मजदूर होता है ना, जो भीड़ बढ़ाता है वो यही होता है ना।
नेता जिंदाबाद यही होता है। नहीं मेरी जो भी जो भी है। नहीं जो भी उन, उनको अभी साइड में इस बात पे कर दो दूसरे लोगों की भी बात करता हूँ। मुझे यह बताइए पॉलिटिक्स की ट्रेनिंग किया पॉलिटिक्स का मैंने क्या मेरा आपसे सवाल है। एमएलए बनो नारे लगवाओ हार पहनाओ जिंदाबाद हो यही है। आज के बाद एक नया कानून आना चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। पॉलिटिक्स में जो भी घुसेगा उसकी एक साल की ट्रेनिंग ट्रेनिंग फौज में होगी। उसकी एक ट्रेनिंग ऐसी होगी, कभी भी ऐसी आफत आए, भूकंप की आफत आए, कोई ऐसी आफत आए, कोई कोरोना की आफत आए, कोई रास्ते पे मुसीबत आए, इन वर्करों की लिस्ट ला के निकालिए।
जाना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा आप।
कुर्ते कुर्ते पजामे पहन के कड़क निकाल करके और और सड़कों पे आ, आके बातें करते हैं ये लोग।
लाल बत्ती में प्रोटोकॉल बताते हैं,
आम लोग ये ये लोगों के लिए मुझे मेरा एक सवाल है कहीं कहीं एक पानी का गिलास कहीं खाना कहीं खाना आपको किसी को देते हुए देखा उससे पहले सबने सामान बांटा।
वीवीआईपी प्रोटोकॉल। नहीं देखा नहीं देखा।
इन मजदूरों को देखा देखा तो मुझे एक वीडियो अभी दिखा दीजिए। तो फिर कहा है कि कौन सी आज़ादी की बात करते हैं? कौन सी आज़ादी की बात करते हैं? आज़ादी हमारे लिए आज़ादी आपके लिए आज़ादी मजदूर के लिए नहीं है। मजदूर कहना मुझे मेरे घर पहुँचा दो। मुझे रोटी मत दो मुझे मेरे घर पहुँचा दो। क्या वो एक इंसान का बच्चा नहीं है? क्या वो गरीब है वो छोटी जात का इसलिए नफरत करते हैं हम। आज सफ़ाई सेवक उन्होंने हमें बचा दिया। आज उनसे नफरत करते रहे हम। क्या किया हमने? हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई छोटी जात बड़ी जात क्या एक करने की कभी हमने कोशिश की? आज भी हम सबक सीख ले और सुनो।
अब मैं बता दूँ, पॉपुलेशन का बिल लाना ज़रूरी हो चुका है हिंदुस्तान के अंदर। हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, दो या तीन बच्चे जो सरकार का फैसला हो, अगर ये बिल नहीं आएगा तो मक्खी मच्छरों कभी ना कभी ऐसे लोग सड़कों पर मरते हुए दिखाई देंगे। उतना आबादी को रखें जितना मातृभूमि अपने आंचल में समा रखे। ऐसा नहीं है कि मातृभूमि के हम पीठ पे वार वार करते रहे।
जी। M.S. BITTA, मुझे लग रहा है कि आप आप बिल्कुल ये कहना चाहेंगे कि मेरा ज़ोर नहीं चल रहा। अगर आपका ज़ोर चलता तो आप ये दो चीज़ें ज़रूर करते। एक तो ये कि मजदूरों के विषय पर जो राजनीति हो रही है, आप इन प्रदेश की सरकारों को ये ज़रूर सबक सिखाते, इन राजनीतिज्ञों को जिनके बारे में आपने बात की कि एक कड़क कपड़े पहनकर निकलते हैं और प्रोटोकॉल वीआईपी का बताते हैं, लेकिन कभी किसी ने एक गिलास भरकर दिया नहीं होगा सड़क पर जाकर आपातकाल में मजदूरों।
नहीं नहीं, दिया है दिया है, चपातियाँ दी हैं, दस दस फ़ोटो खिंचाई हैं। और मजदूर क्या कहता है? कहता एक बार दो चपाती देते हो मुझे और एक सूखी सब्ज़ी देते हो और दस बार फ़ोटो खिंचा के फेसबुक पे सौ बार दिखाते हो मुझे।
हम्म। हम्म। दिखाते।
मुझे ऐसी रोटी नहीं चाहिए। अगर फेसबुक पे मुझे दिखानी है रोटी तो रोटी देनी है और पीछे होके दे दो। इसको सेवा नहीं कहते जनाब, सेवा उसको कहते हैं। जैसे कई बड़े बड़े स्थान ऐसे जो बताते नहीं कि हम सेवा कर रहे हैं, लंगर सेवा कर रहा है, स्वामी नारायण मंदिर सेवा कर रहा है, रजनीगंधा, ऐसे हज़ारों हैं।
जी जी।
मैं नहीं कहता सेवा नहीं, सेवा कर रहे हैं, पर सेवा करके फ़ोटो नहीं खिंचाते। यहाँ तो कोई भी पॉलिटिशियन उठता है, दो रोटी देता है और कहता है फ़ोटो खिंचा के फेसबुक पे डालो। भाई भी का किस चीज़ की सेवा भाई? आप सेवा थोड़ा कर रहे हैं, आप तो उस मजदूर का मज़ाक उड़ा रहे हैं, आप तो उस मजदूर की पीठ पे छुरा मार रहे हैं, आप तो उनके बच्चों का मज़ाक उड़ा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल सही बात है बिट्टा जी। लेकिन इन, इन सब चीजों में अगर आप देखें, देखिए इतने हालात देश के खराब हुए, लेकिन तारीफ करनी होगी पुलिस वालों की, तारीफ करनी होगी कोरोना वॉरियर्स और डॉक्टर्स की, जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर खुद को झोंक रखा इस देश की सेवा में।
नहीं, अब मैं देखो देखो एक बात सुनो, आज चाहे डॉक्टर हो, आज चाहे प्रेस का रिपोर्टर हो, चाहे आज कैमरामैन हो, चाहे आज सफ़ाई सेवक हो, चाहे पुलिस हो, आज उनकी ज़िम्मेदारी मौत का कफन बाँध के घर से निकलते जव, जवान, वो जवान की तरह मौत का कफन बाँध करके, और वापस जाएँगे या नहीं जाएँगे पता नहीं। आज उनकी ज़िम्मेदारी इतनी है जैसे सीमाओं की मातृभूमि की चारों तरफ़ से सुरक्षा है, इस तरीके से मानवता की सुरक्षा के लिए आज डॉक्टर, आज मीडिया, आज सफ़ाई सेवक, और आज पुलिस वाला खड़ा है और आपने देखा कितने पुलिस वाले शहीद हो गए। आपने अभी बात की बसेस की बात की, मैं किसी के खिलाफ नहीं बोलता। आप देखिए कितने पुलिस वाले खड़े वहां पे, बताइए, कम से कम 200 के करीब पुलिस वाला खड़ा है।
सही बात।
कल को उनमें से चार को कोरोना हो जाए, चार में से उनके परिवार को हो जाए, सौ को कोरोना हो जाए, ऐसी बच्चों को लख लानत ऐसी बच्चों को।
और और बिट्टा जी आप ये देखिए, M.S.
अगर हमने 200 लोगों को कोरोना करा दिया, क्या फायदा ऐसी बच्ची का?
BITTA, आ, आप आप
मेरा सवाल नहीं, हाँ। मेरा सवाल है, मेरे मेरे अंदर से बात निकली, मेरा सवाल है ऐसी बच्चों को क्या करेंगे अगर और पुलिस वालों को हमारे पे हमारी जिम्मेदारी निभाते हुए इन कंट्रोवर्सी के अंदर बसें जाएंगी नहीं जाएंगी, अगर वो पुलिस वालों को कोरोना महाराष्ट्र की तरह या पंजाब की तरह एक डीएसपी शहीद हो गया कोरोना युद्ध लड़ता लड़ता लुधियाना के अंदर, तो फिर ऐसी बच्चों का क्या फायदा?
हाँ करिए, आप करिए।
मेरा सवाल है आपसे, मैं खिलाफ नहीं हूं, बच्चे जानी चाहिए, सेवा होनी चाहिए, पर ये चुप चुप, ये लिस्ट है, ये बच्चे भिजवा दो, खत्म। अब पुलिस भी खड़ी हो गई और आपके मीडिया वाले वहां इंटरव्यू ले रहे हैं, कल को मीडिया वाले को कुछ हो जाए, किसी और को कुछ हो, क्या मजाक है? ये कोरोना है भाई, मेरे से समझ लो, मैं बार बार कहता हूं, मैं सौ सौ किलो बम्बो गोलियों से नहीं डरा।
और बिट्टा जी बसेस खड़ी हैं और मजदूर सड़कों पर मर रहा है। नहीं, बस खड़ी है, बस खड़ी थी पहले भी, मजदूर कितने मर गए आप देखिए सड़कों पर एक्सीडेंट्स में।
वो तो वो तो सड़कों पे, मैं मेरी एक हर चीज को प्लानिंग होनी चाहिए थी।
हाँ।
बसें दी, बसें और भी देना चाहते होंगे कई लोग।
हम्म। हम्म हम्म।
सरकार राजस्थान की हो, सरकार पंजाब की हो, सरकार यूपी की हो, सीधा वहां के ऑफिसर से बात करें, ये हमारी सेवा है। क्या है ये? हमारी बच्चों की सेवा है, ये हमारी खाने की सेवा है, किसी को बताइए मत, जहां लगानी लगा, खत्म कहानी। को मैं गलत कहा आपको?
हम्म।
बताइए मैंने गलत कहा?
सही बात।
जो कई लोग खाना दे रहे हैं, सब लोगों को जितनी भी हिम्मत है खिला रहे हैं, क्या आपके टीवी के अंदर कोई स्टोरी आई? नहीं आई ना, तो फिर हंगामा किस बात का?
नहीं नहीं।
चुप कैसे? ये हमारे जिम्मे सेवा है जी, हजार, दो हजार, तीन हजार, बस जब चाहिए बताते रहिए, ये हमारा हेडक्वार्टर है, पहुंचती रहेगी, कहानी खत्म। मीडिया में आए ना, मीडिया में तो तब आए जब सब काम हो जाए, फिर मीडिया में आ जाए।
तो यहां सिर्फ कोरी राजनीति हो रही है, यहां तो रोज मीडिया में लाया जा रहा है, ट्वीट हो रहे हैं, ट्वीट हो रहे हैं ट्विटर अकाउंट पर,
मैं नहीं कहता, मैं, मैं देखो, मैं इन चीजों में नहीं पड़ना।
दिखाने की कोशिश।
जो मेरे अंदर की आवाज थी, मेरे अंदर की जो आवाज थी मैंने आपको बता दी। मैं बड़ा दुखी हूं, मैं मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा करते जवानों के लिए तो दुखी होता हूं, पर आज उसके साथ साथ मुझे मजदूर भाइयों को देख करके,
हम्म हम्म। बहुत तकलीफ वाकई में।
बुजुर्गों ने जो उन्नीस सौ सैंतालीस देखा था वो याद आ गया कि ये एक बॉम्बे से, बॉम्बे, बॉम्बे कितनी बुरी हालत है आप बताइए, किसका काम था इंतजाम करना?
हम्म।
सरकारों का काम क्या होता है? मंत्री किस लिए बनते हैं? चीफ मिनिस्टर किस लिए बनते हैं? उनकी जिम्मेदारी क्या है?
यही होती है, यही होती
जिम्मेदारी है कि गाड़ियों में घूमना, झंडी लगा के घूमना, ये मानवता की रक्षा कौन करेगा?
है। बहुत शुक्रिया बिट्टा जी, M.S. BITTA.
आपने क्यों भेजा? नहीं, आपने महाराष्ट्र से बिहार की तरफ धक्का क्यों दिया? क्यों दिया धक्का?
वहाँ धर्मशाला थी बड़े बड़े आश्रम थे बड़ी बड़ी ऐसी जगह थी, वहाँ वो टेंट लगा देते, वहाँ खाना बना देते, गुरुद्वारा कमेटी को कह देते, आप इनको लंगर खिलाइए, वहाँ डॉक्टर लगा देते, उनके पास जाते मंत्री लोग, उनके पास जाते एमएलए काउंसलर, हर काउंसलर की ज़िम्मेदारी उस एरिया में लगती तो कैसे लोग चले जाते?
ठीक है सर। बेटा जी, आपका गुस्सा मैं समझ रहा हूँ इस देश काल परिस्थिति के लिए बहुत बहुत नाराज़गी आप में है। हम्म, बहुत नाराज़गी आप में इस पर जितनी बात की जाए उतना कम है। कोरोना काल है इस और इस आप अपनी ज़िम्मेदारी भरपूर तरीके से निभा रहे हैं और उठा भी रहे होंगे। मैं समझ सकता हूँ और आपका गुस्सा बिल्कुल जायज़ है और ये तकलीफ़ हमारी भी है कि हमें बैठकर यहाँ पर राजनीति को होते हुए देखना होता है, राजनीति का शिकार हो रहे लोगों के साथ सहानुभूति हमारी भी होती है। आप अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा बिट्टा जी। और M.S. BITTA, आप अपने काम में, अपने कर्तव्य में, अपनी मातृभूमि के लिए यूँ ही अपनी निष्ठा व्यक्त करते रहें और लगे रहें। बहुत शुक्रिया बिट्टा साहब, नफ्तिश टीवी को आपका कीमती समय देने के लिए।
बंदे।